आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, प्रश्न है, किसके रुधिर में यूरिया की मात्रा सर्वाधिक होगी? तो दोस्तों, हमें यहाँ पर निम्नलिखित चार विकल्प दिए गए हैं और पूछा गया है कि इनमें से यूरिया की मात्रा सर्वाधिक होगी। तो दोस्तों, हमें यहाँ पर निम्नलिखित चार विकल्प दिए गए, जिसमें पहला दिया गया है यकृत निवाहिका उपतंत्र, दूसरा दिया गया यकृत शिरा, तीसरा दिया गया है पृष्ठ महाधमनी और चौथा और आखिरी विकल्प है वृक्क शिरा। तो दोस्तों, अगर हम पहले विकल्प की बात करें, यानी कि यकृत निवाहिका उपतंत्र, तो दोस्तों जो यकृत निवाहिका उपतंत्र होता है यह पांच प्रकार की शिराओं से मिलकर बना होता है। कितनी शिराओं से मिलकर बना होता है? पांच शिराओं से मिलकर क्या बनता है? एक, पांच शिरा से मिलकर एक क्या बनता है? यकृत निवाहिका तंत्र बनता है। और इसमें यूरिया की मात्रा सभी शिराओं में अलग-अलग अलग-अलग मात्रा में होती है, अतः यह विकल्प हमारा गलत है। दूसरा दिया गया है यकृत शिरा। तो दोस्तों जो यूरिया होता है, क्या होता है? यूरिया, उसका निर्माण कहाँ होता है? यूरिया का निर्माण यकृत में होता है, ठीक है। और इसी कारण यकृत में यूरिया की मात्रा क्या होती है? ठीक है, यूरिया की मात्रा सर्वाधिक होती है। दूसरा दिया, तीसरा दिया गया है पृष्ठ महाधमनी। तो दोस्तों जो पृष्ठ महाधमनी होती है इसमें शुद्ध रक्त बहता है। कैसा रक्त बहता है? शुद्ध रक्त बहता है और इसमें यूरिया की मात्रा नहीं होती है, अतः यह विकल्प हमारा गलत है। तीसरा दिया, चौथा और आखिरी विकल्प दिया गया है वृक्क शिरा। तो दोस्तों जो वृक्क शिरा होती है उसमें यूरिया की मात्रा जो होती है वह यकृत शिरा की तुलना में, ठीक है, किसकी तुलना में? यकृत शिरा से कम होती है, ठीक है। तो दोस्तों हमारा प्रश्न था कि किसके रुधिर में यूरिया की मात्रा सर्वाधिक होगी। तो दोस्तों हमने देखा कि जो यकृत शिरा होती है उसमें यूरिया की मात्रा सर्वाधिक होती है, क्योंकि यूरिया का निर्माण जो होता है वह यकृत में होता है। तो दोस्तों इस आधार पर हम कह सकते हैं कि उपरोक्त चारों विकल्पों में से जो दूसरा विकल्प है वो हमारे प्रश्न का सही उत्तर है। आशा करता हूं दोस्तों आपको यह उत्तर समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।